हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस video में हम आपको बताएंगे किस प्रकार से schooli patiyala salwar ki silai बताएंगे। तो ये हमारे दो पल्ले हैं, जिसे साइड पल्ला और ये हमारी कली हैं, इन्हीं में हमारी ये जुड़ेंगी। तो हम आपको बताते चल रहे हैं। और ये हमारा बेल्ट है ऊपर की और ये हमारा जोड़ लगेगा। अब हम आपको सिलाई की तरफ लेकर चल रहे हैं। तो ये हमारे दो साइड पल्ला हैं, इनको हम एक हटा देते हैं और ये हमारी चार कली हैं, इसमें हम दो हटा लेंगे। अगले पीस में साइड पल्ला में काम करेंगे और दो हमने हटा दिया है। अब इसमें हम इस प्रकार से एक कली इस साइड में, एक पहली कली इस साइड में हम इस प्रकार से सिलाई लगा लेते हैं। ये सिलाई एक कली की हमारी हो गई। अब दूसरी तरफ इसी तरफ इधर हम घुमा लेते हैं। अब नीचे की तरफ ये हमारी कली आएगी और इस हिसाब से एक साइड में हो चुकी, दूसरी तरफ ये हमारी। अब ये हमारी दोनों कली जुड़ चुकी हैं। अब इसके बाद में इसे दूसरी वाली इसी हिसाब से बिल्कुल जोड़ लेना है। ये हमारी दो कली हैं। फिर से हम दूसरा वाला पल्ला उठाते हैं और इसमें हम पहले कली ऊपर की तरफ आएगी इस प्रकार से। ये हमारी पहली कली लग चुकी है। अब इसके बाद में ये हमारी कली है। अब इसके बाद में ये हमारा पल्ला है, तो इसमें अब दूसरी तरफ हम नीचे अब कली रखते हैं और फिर हम पल्ला इस हिसाब से रखेंगे। अब इसमें भी लगा देते हैं क्योंकि सीधा एक समान होना चाहिए, इसी कारण हम रख लेते हैं इस प्रकार से। अब ये दोनों हमारी कलियां जुड़ चुकी हैं। अब वो वाला पल्ला उठाएंगे जो हम पहले वाले पल्ला में जोड़ा था। अब यहाँ पे हम अपनी म्यानी इस प्रकार से एक समान बिल्कुल इस हिसाब से मोड़ लिया है हमने। ओवरलॉक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी प्रकार से अगर सिलाई लगाओगे। अब इसको फिर हम एक बार इस हिसाब से, अब इस पे हम ऊपर से सिलाई लगा लेते हैं इस प्रकार से। अब ये पक्की सिलाई हो जाती है, इसमें ओवरलॉक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब यहाँ पे हम, ये हमारी बेल्ट है, ये हमारी बेल्ट 19 इंच है, तो इसको 24 इंच या 22 इंच से कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से जोड़ लगा लेंगे इस हिसाब से।
ये हमने जोड़ लगा लिया है। अब इसको हम बराबर 24 इंच या 22 इंच जितनी भी रखना चाहो, हम इसको 23 इंच रखेंगे या 22 इंच हमारी रह जाएगी। तो यहाँ से हम 23 इंच रखेंगे तो इस प्रकार से cutting कर लेते हैं। अब ये हमारी 22 इंच तैयार रह जाएगी। अब इसमें हम थोड़ा हल्का मार्जिन छोड़ देते हैं, इसमें हम नारा डालेंगे इसके लिए, फिर टाँके बांध करके इस हिसाब से सिलाई लगा देते हैं।
ऐसे हो हो नहीं या कुछ
अब इसके बाद में हम इसको इस हिसाब से
तो हम ले या तना कौन उठाई।
और इस हिसाब से घुमा लेंगे तो यहाँ पे इस हिसाब से गैप हो जाएगा नारा डालने के लिए। अब इधर सीधा तरफ से हम
हाँ।
सिलाई लगा लेते हैं इस हिसाब से, बराबर बिल्कुल।
कहीं
ये सिलाई हो चुकी है हमारी। अब इसमें हम गुटका उठा लेते हैं बराबर करके इस हिसाब से। ये बीच में गुटका हमने उठाया है क्योंकि हम बेल्ट अगर जड़ेंगे तो इस हिसाब से जो उधर वाली साइड है यानी कि बराबर गुटके पर बैठनी चाहिए। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे प्लेट डालना। अब बिल्कुल बराबर जोड़ को रख लेंगे और प्लेट डालना स्टार्ट करेंगे हम यहाँ से। अब पहली प्लेट चाहे अपनी तरफ डालो या बाहर तरफ, एक एक समान पड़नी चाहिए। ये पहली प्लेट हमारी हो गई, फिर दूसरी वाली इस हिसाब से डालेंगे हम। अब इसी हिसाब से हम सारी प्लेटें डाल लेते हैं। अब एक बार हमारी प्लेटें हो चुकी हैं, अब दूसरी तरफ डालते हैं इसी के हिसाब से। अब हम ऊपर की तरफ से अपनी तरफ डालेंगे क्योंकि ये ऊपर हिस्सा आ जाता है तो ये अपनी तरफ पड़ेंगी। इसी हिसाब से इधर भी डाल लेते हैं। अब ये हमारी प्लेटें पड़ चुकी हैं। अब हम इस पर ऊपर की सिलाई लगाएंगे। आप पैर की भी लगा सकते हैं और कदर की भी लगा सकते हैं, वो आप पे निर्भर है। अब हम इस प्रकार से कदर की लगा रहे हैं। अब ये हमारी सिलाई लग चुकी है दोस्तों। इसी प्रकार से आप प्लेट पटियाला सलवार में डाल सकते हैं। ये सवा दो मीटर का हमने बनाया हुआ है। अब इसके बाद में हम आ जाते हैं मोहरी की तरफ। ये हमारी मोहरी है, इसमें हम इस प्रकार से बकरम को मोड़ लेंगे।
इसी के हिसाब से आप ये अब इसके बाद में इसको पक्का करेंगे इस हिसाब से। इसमें कोई भी आप डिज़ाइन डाल सकते हैं, जैसे कि आप फूल पाती कुछ भी डिज़ाइन डाल सकते हैं अगर डालना चाहते हैं तो। अब इसके बाद में हम इसकी साइड जोड़ लेंगे और ऊपर का हम बॉटम मोड़ लेंगे। ये हमारा बन करके तैयार हो जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार से हम आपको दिखा देते हैं। ये हमारा पीस बन करके तैयार हो चुका है। इसी प्रकार से आप कोई भी पटियाला सलवार में आसानी से प्लेट डाल सकते हैं, ना कि आप उस हिसाब से डालें कि पहले प्लेट भी डालें और उसके बाद में बेल्ट चढ़ाएं, ऐसा नहीं, आप एक साथ ही डाल सकते हैं।